यह है देश की आर्थिक राजधानी मुंबई यहाँ पे आपको सलंस भी मिलेंगे, सीब बिरिज भी मिलेंगा, दुनिया का सबसे महंगा घर भी मिलेंगा और स्काइस्क्रेपर भी मिलेंगे, जो पोरे इंडिया में किसी भी सहर में दिखने को नहीं मिलता और यह है मुंबई मेट्रोपोलेटन रीजन, यह आज के टाइम कुछ हद तक इस तरह दिखता है यहाँ आपको नए नए इंडिस्ट्रियल जोन्स मिलेंगे, मैंग्रोज जंगल मिलेंगे, लेकिन हाई राइस बिल्डिंग देखने को नहीं मिलते बट यह सब ज़्यादा दिन तक नहीं रहेगा, क्योंकि नेशनल कोस्टल जोन मेनेजमेंट अथोर्टी ने मुंबई मेट्रोपोलेटन रीजन के नए कोस्टल जोन मेनेजमेंट प्लान को अपुरूब कर दिया है इस अपुरूब के बाद अब इस पूरे कोस्टल रीजन का वर्टिकल डेवलपमेंट हो पाएगा यानि जो स्काइस्क्रेपर्स आपको सिर्फ मुंबई आइलेंड सिटी में देखने को मिलते थे अब वो पूरे एममार रीजन में देखने को मिलेंगे और यहां सिर्फ मुंबई मेट्रोपलेटर रीजन ही नहीं है इसके अलावा आज पास के कुछ डिस्ट्रिक को भी इस प्लान का हिस्सा बना गया है तो आज इस वीडियो में जानेंगे कि इस प्लान के अपुरूल होने के बाद यह रीजन कैसे ट्रांस्फोर्म करेगा महराश्टरा को मुंबई को और पूरे इंडिया को दोस्तो नेशनल कोस्टल जोन मनेजमेंट अथोर्टी एक गवर्मेंट अथोर्टी है सो इस मन्त में एक बड़ी खबर निकलके आती है मुंबई मेट्रो प्लाटर रीजन के कोस्टल मनेजमेंट प्लान को इस अथोर्टी के दोरह अप्रूब कर दिया गया इस plan को 2019 में बना गया था अब इस region के coastal areas में vertical development देखने को मिलेगा जो पहले नहीं था इस plan में पूरे MMR को सामिल किया गया है मुंबई को छोड़के अब इसमें मुंबई को क्यों सामिल ने किया गया इसके बारे में आगे बताऊंगा इसके अलावा इस plan में कुछ और district को साम बट इसके अलावा रतनागीरी और सिंधु दुर्ग को भी add किया गया है इस plan में अगर आप map में देखें तो रतनागीरी एक छोटा सा सहर है महराश्टरा के southern western region में जिसकी एक छोटी सी coast line है इसके अलावा सिंधु दुर्ग है जो रतनागीरे के south में इसी थे सिंधु मिल जाएगी आपको इन दोनों region को इसलिए select किया गया है क्योंकि यहां real estate की demand जाता है तो इस plan के implement होने के बाद यहां पे भी high-dise building देखने को मिलेंगे यानि coastal areas में यह कुछ ऐसे ही होगा जैसे आपको अभी तक Australian American coastal cities में देखने को मिलते हैं अब उस सवाल पे आते हैं कि मुंबई को इस plan का हिस्सा क्यों नहीं बना गया मुंबई के लिए एक अलग से coastal zone management plan exist करता है जिसको 2022 यानी पिछले साल ही approval मिला है वह सायद इस बात को detail में बतानी चाहिए थी starting में तो अब देखते हैं कि यह coastal zone management plan आखिर काम कैसे करेगा यहां पे सायद एक सवाल होगा क् coastal areas में mangroze trees को खतम करके वहां उची-उची buildings का निर्मार किया जाएगा अगर कुछ लोगों के मन में यह बात होगी तो यह बिल्कुल गलत है क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होने वाला coastal zone management plan इस नाम में ही इसका मतलब चुपा है यानि ऐसा plan जो coastal zone को manage करे वहां पे सभी प्रकार क activity को एक plan के according किया जाए ताकि इससे सभी को benefit मिले mainly यहां focus रहेगा environment पे इस plan का aim होगा coastal environment resource को protect करना बिना environment को नुकसान पहुचाए sustainable development को promote करना और यह development एक plan के अंडर ही किया जाएगा जिस plan को बना गया है coastal zone के लिए अभी तक ऐसे areas के लिए कोई plan नहीं था बट अब यहां एक plan आ चुका है अब यहां पे भी आपको मुंबई के तरह उची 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 बिल्डिंग देखने को मिल सकती हैं तो इस वीडियो में बस इतना ही था अगर आपको यह वीडियो थोड़ा सभी informative लगा हो तो वीडियो को like करना और चैनल को subscribe मिलते हैं अगले वीडियो में अब तके लिए जाइन दो बस्तोर